Hello friends, welcome to Flying Civic. आज बात करेंगे Raamdeo Agarwal सर के टॉप जो स्टॉक पिक्स हैं उनके बारे में एंड जिन स्टॉक्स के अंदर वो लास्ट 25 ईयर्स से इन्वेस्टेड है एंड उनके रीसेंट इंटरव्यू के अकॉर्डिंग वो नेक्स्ट 25 ईयर्स तक भी उनमें इन्वेस्टेड रहने वाले हैं। तो वो कौन से ऐसे स्टॉक हैं जो टॉप स्टॉक्स हैं उनके बारे में बात करेंगे जो कि वेल्थ क्रिएशन में नंबर वन साबित होंगे अगले 25 सालों के लिए भी। तो Raamdeo Agarwal सर की एक बेसिक जो QGLP Checklist है उनकी रिसेंट में अभी जो एक बुक आई है QGLP Checklist, वो मैं अभी रीड कर रहा था। तो मैंने ये सो, सोचा कि क्यों ना आपके साथ ये स्टॉक्स जो है वो शेयर किया जाए। तो QGLP जो फ्रेमवर्क है उसके अंदर सबसे पहले होता है Q means quality, G means growth, L means longevity and P means at reasonable price. Means कोई भी स्टॉक जब ये बाय करते हैं तो उस स्टॉक की क्वालिटी है जो अटमोस्ट प्रायोरिटी होती है, जो कि क्वालिटी सबसे अच्छी होनी चाहिए। मींस जैसे कि अगर आप मैगी की बात करते हैं तो नेस्ले बनाता है उसे एंड वो अपनी क्वालिटी में कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करते। एंड अगर ग्रोथ की बात की जाए तो स्टॉक ऐसा होना चाहिए, कंपनी ऐसी होनी चाहिए या बिजनेस ऐसा होना चाहिए जो जिसकी जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे टेन परसेंट से ज़्यादा हो एंड अगर उससे भी ज़्यादा हो तो वो सबसे अच्छा होता है। Longevity, longevity means next twenty years और ट्वेंटी फाइव थर्टी ईयर्स के टाइम फ्रेम पे भी हम फ्यूचर में अगर देखें तो हमें ऐसा लगना चाहिए कि ये कंपनी जो है नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक भी बिजनेस करने में सक्षम होगी। और सबसे लास्ट में आता है एट रीजनेबल प्राइस। अगर आप हमारे चैनल से लगातार जुड़े हुए हैं तो आपको पता होगा कि हम किसी भी कंपनी का वैल्यूएशन कैसे करते हैं एंड उसको सस्ते दाम पे कैसे ख़रीदते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। जो फास्टेस्ट वेल्थ क्रिएटर है फ्रॉम लास्ट 25 ईयर्स, उसने 33% के सी ए जी आर रिटर्न दिए हैं लास्ट 25 ईयर से कंटिन्यूअसली। तो अगर आपने टेन थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किए होते उस कंपनी के अंदर आज से 25 साल पहले एंड उसके बाद आपने उसके अंदर कोई और एक्स्ट्रा निवेश नहीं किया होता तो आज उनकी वैल्यू होती एक करोड़ पच्चीस लाख। आप ये ग्राफ देख सकते हैं, इसमें क्लियरली दिख रहा है कि नेक्स्ट टेन ईयर्स तक कंपनी ने के रिटर्न जो है आपको बेसिक रिटर्न दिख रहे हैं, बट जो नेक्स्ट टेन ईयर्स है उसके अंदर जो जंप देखने को मिला है उसको ही असली वेल्थ क्रिएशन कहते हैं एंड इसी को पावर ऑफ कंपाउंडिंग कहते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो दस हज़ार रुपये थे वो नेक्स्ट टेन ईयर्स में ओनली दस गुना हुए थे। मीन्स दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट लाख रुपए में कन्वर्ट हुआ था, बट उसी को अगर नेक्स्ट टेन ईयर्स तक होल्ड किया जाता है तो वो सवा करोड़ की काफ़ी अच्छी वेल्थ बना के देता है ओनली दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट। तो कौन सी थी वो कंपनी वो देखेंगे। तो उस कंपनी का नाम है इन्फोसिस, लास्ट एक साल में इस कंपनी ने 96 परसेंट के रिटर्न दिए हैं एंड लास्ट अगर 25 इयर्स की बात करें तो जो आप ऑलरेडी देख चुके हैं। तो ये QGLP checklist के अकॉर्डिंग फास्टेस्ट वेल्थ क्रिएटर है, जिस ऐसी कंपनी है जिसने सबसे तेज़ी से वेल्थ क्रिएशन किया है, क्योंकि इसका CAGR return बहुत ही हायर लेवल पे है। नेक्स्ट नेक्स्ट कंपनी जो है वो है biggest wealth creator, means last 25 सालों में अगर नेट वेल्थ की बात की जाए तो वो कौन सी कंपनी है उसका नाम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। उससे पहले देखते हैं कि उसने 16 परसेंट सी के अकॉर्डिंग रिटर्न दिए हैं एंड दस हज़ार के इन्वेस्टमेंट को बनाया है चार लाख रुपए। आप इजीली देख सकते हैं कि जहाँ पे 16 परसेंट वाली कंपनी ओनली दस हज़ार से चार लाख बना रही है, वहीं पे 33 परसेंट वाली कंपनी दस हज़ार के इन्वेस्टमेंट को सवा करोड़ बना रही है। इसी वजह से हम किसी भी नॉर्मल म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट नहीं करके अगर हम अच्छे स्टॉक सिलेक्शन करके उनमें निवेश करते हैं तो जो हमारे रिटर्न की प्रायोरिटी है वो आने वाले ट्वेंटी ईयर्स में हंड्रेड टाइम्स से भी ज़्यादा हो सकती है। जो बिगेस्ट वेल्थ क्रिएटर है उसका नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। इसने लास्ट 25 सालों में सबसे ज़्यादा वेल्थ क्रिएट की है, अराउंड सिक्स ट्रिलियन की वेल्थ इस स्टॉक ने क्रिएट की है एंड लास्ट वन ईयर के अंदर ओनली 16 परसेंट के रिटर्न दिए हैं एंड करंटली पिछले एक साल में ये कंपनी डेट फ्री भी हुई है, प्लस काफ़ी नए नए बिजनेसों बिजनेसेस में भी इस कंपनी ने अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है। तो आने वाले टाइम की ये कंपनी नेक्स्ट 25 साल के अंदर भी काफ़ी अच्छा बिजनेस करने वाली कंपनी दिखती है। जो थर्ड कैटेगरी है उसमें आती है कंसिस्टेंट वेल्थ क्रिएटर, मींस उसने कंसिस्टेंटली लास्ट 25 इयर्स में रिटर्न जनरेट किए हैं काफ़ी अच्छे एंड 21 परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न दिया है एंड 21 परसेंट सी ए जी आर रिटर्न से अगर कैलकुलेशन की जाए तो दस हज़ार के निवेश को बनाया है ग्यारह लाख रुपए। इसमें भी आप देखेंगे कि पहले दस साल के अंदर जो रिटर्न है वो कम दिखते हैं, लेकिन अगर उसी पैसे को होल्ड किया जाए तो आने वाले दस साल में काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो जो स्टॉक कंसिस्टेंट वेल्थ क्रिएटर की कैटेगरी के अंदर नंबर वन पे है उसका नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक ने लास्ट एक साल में ओनली 28 परसेंट के रिटर्न दिए हैं एंड अराउंड नवंबर के बाद से ये एक ही रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रही है। आने वाले टाइम में इससे काफ़ी अच्छे रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आती है category all round wealth creator, उसमें भी कोटक बैंक का ही नाम है। ऑल राउंड मीन्स तीनों ही कैटेगरी को मिला के जो कंपनी बेस्ट निकलती है वो है कोटक। तीन कैटेगरी जो कि हमने पहले डिस्कस करी है। उसके अलावा चार और स्टॉक है जो कि काफ़ी अच्छी कंपनीज है, उनका मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है एंड उन्होंने काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। उनमें फर्स्ट है पिडिलाइट, जिसका फेविकोल प्रोडक्ट आप सभी यूज़ करते हैं।
उसके बाद है एशियन पेंट्स, ये पेंट सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है इंडिया की एंड लास्ट 25 इयर्स में 22 परसेंट के सी ए जी आर रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिए हैं। उसके बाद सिक्स्थ स्टॉक है श्री सीमेंट, जो कि सीमेंट कंपनी है इंडिया की सबसे बड़ी एंड 25 परसेंट के सी ए जी आर रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिए हैं। उसके बाद आता है बजाज फाइनेंस, ये लोन देने का काम करते हैं एंड काफ़ी एग्रेसिव कंपनी है एंड बहुत ही अच्छा बिजनेस है जो कि नेक्स्ट 25 ईयर्स के लिए भी ऐसे ही चलता रहेगा। इसने लास्ट 25 ईयर्स में रिटर्न दिए हैं 23 परसेंट के। तो ये थी जो सेवन कंपनीज जो आने वाले 25 ईयर्स भी काफ़ी अच्छा काम कर सकती है। एंड आप देखेंगे तो ये लगभग सभी इंडस्ट्रीज़ के अंदर से भी है, लाइक इन्फोसिस जो है आईटी कंपनी है, रिलायंस जो है वो ऑयल कंपनी है, बट ऑयल कंपनी है, टेलीकॉम कंपनी है एंड अभी कंज्यूमर के अंदर भी आ रही है, तो वो एक खुद के अंदर ही एक डाइवर्सिफाइड बिजनेस वाली कंपनी है। कोटक बैंक देखा जाए तो एक बैंकिंग की कंपनी है एंड उसके बाद पिडिलाइट, ये कंज्यूमर ड्यूरेबल टाइप की कंपनी है। एशियन पेंट्स भी आप मान सकते हैं पेंट कंपनी है। श्री सीमेंट जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कंपनी है एंड बजाज फाइनेंस एक लेंडर है। तो सारे ही सेक्टर से आपको स्टॉक मिलते हैं एंड अगर आप इनमें एसआईपी मोड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपके रिटर्न और भी शानदार हो सकते हैं। प्लस आपको एसआईपी मोड की खास बात यह होती है कि आपको प्राइस के बारे में चिंता नहीं करनी होती है। आपको हर महीने में जो एक डेट डिसाइड करनी होती है एंड उस डेट पे उन पर्टिकुलर स्टॉक्स में बाइंग करनी होती है, जिससे कि आप प्राइस की जो एक जो है उससे बच पाएंगे। जनरली लोग प्राइस के अंदर ही फंस के रह जाते हैं एंड अच्छे बिजनेस को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते एंड ये सोचते हैं कि एशियन पेंट्स ऑलरेडी बढ़ चुका है, अब वो क्या रिटर्न देगा। प्लस वो ये नहीं देखते कि Asian paint, Pidilite, Shree cement, इन कंपनीज़ ने लास्ट 25 ईयर्स से लगातार अपने 52 वीक हाई को क्रॉस किया है, मींस आगे भी वो ये करने में सक्षम है। तो ये कोई भी स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है मेरी तरफ से। आप इनमें से अगर किसी भी स्टॉक में निवेश करते हैं तो अपना ड्यू डिलिजेंस ज़रूर करें, प्लस अपने financial advisor से एडवाइस ज़रूर लें। Thank you for watching this video and अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।